हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। सबसे पहले क्या करोगे, हमारे चैनल को लाइक करोगे, सब्सक्राइब करोगे, अगर अच्छा लगता है तो उसको शेयर भी करोगे और नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लोगे, जिससे कि जो भी नए वीडियोस आएंगे तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। आज हम बात करेंगे रोटेट और मिरर कमांड की, तो कैसे इनको इस्तेमाल करना है देखते हैं। तो पहले कुछ ज्योमेट्री बना लेते हैं, जैसे कि ये ज्योमेट्री बनाई है और मेरे को क्या करना है, इस ज्योमेट्री को रोटेट कराना है, ठीक है। तो रोटेट कमांड का इस्तेमाल करेंगे, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट कह रहा है तो ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद एंटर करा देंगे। उसके बाद ये पूछ रहा है बेस पॉइंट, तो बेस पॉइंट डिफाइन करा देंगे। तो मैं क्या करूँगा, इसका मिडिल पॉइंट को बेस पॉइंट डिफाइन करा देता हूँ, जिससे कि आराम से रोटेट हो सके, ठीक है। क्योंकि हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ पे देखो एंटी क्लॉकवाइज रोटेट होगा, अगर माउस से देखें तो हम किसी भी डायरेक्शन में करा सकते हैं, लेकिन बाय डिफॉल्ट AutoCAD में सेटिंग्स क्या है कि रोटेशन जो होगा हमारा anti clock anti clockwise direction में ही होगा। तो जो भी हम यहाँ पे एंगल प्रोवाइड कराएंगे तो उसी के अकॉर्डिंग एंगल हम प्रोवाइड करा देंगे यहाँ पे, ठीक है। जैसे मेरे को 90 डिग्री रोटेट कराना है तो मैं क्या करूँगा, 90 डिग्री का वैल्यू एंटर करा दूंगा यहाँ पे, ठीक है। तो 90 मैंने टाइप किया तो देख सकते हैं कि हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, 90 डिग्री रोटेट हो गया। अब मेरे को क्या करना है, ये ऑब्जेक्ट इसी पोजीशन में भी रखना है और रोटेट भी कराना है, ठीक है। तो देखते हैं कैसे करेंगे हम। सेलेक्ट ऑब्जेक्ट करेंगे, उसके बाद बेस पॉइंट डिफाइन करेंगे। बेस पॉइंट डिफाइन करने के बाद यहाँ से कॉपी का ऑप्शन आ रहा है, कॉपी ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। तो जैसे हमने कॉपी ऑप्शन सेलेक्ट किया तो देखो नया ऑब्जेक्ट तो क्या हमारा रोटेट होके आ रहा है, पुराना ऑब्जेक्ट हमारा उसी पोजीशन पर बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पे हम इसको क्या करें, 90 डिग्री रोटेट करा देते हैं। तो देख सकते हैं हमारा रोटेट हुआ ऑब्जेक्ट भी आ रहा है और हमारा पुराना ऑब्जेक्ट भी यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट को रोटेट करा देंगे। उसके बाद हमारा कॉपी सॉरी मिरर कमांड, तो मिरर कमांड को कैसे इस्तेमाल करना है देखते हैं। तो सेलेक्ट करेंगे मिरर कमांड, ये पूछ रहा है सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट को मैं क्या करता हूँ एक ही बार में सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या कर रहा है, specify first point of mirror line, तो जिस लाइन के अबाउट क्या करना है, मिरर कराना है, तो वहाँ पे फर्स्ट पॉइंट दे दोगे। जैसे मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ और ये सेकंड पॉइंट पूछ रहा है तो सेकंड पॉइंट मैं यहाँ पे दूंगा। तो देख सकते हैं कि जैसे हमारी लाइन टेढ़ी जा रही है तो उसी के अकॉर्डिंग क्या हो रहा है, ये मिरर हो रहा है, ठीक है। लेकिन हम क्या चाहते हैं कि एग्जैक्ट परफेक्टली वर्टिकल लाइन के अराउंड अबाउट क्या हो, ये मिरर हो। तो यहाँ से क्या करेंगे, हम ऑर्थो मोड को ऑन कर देंगे और जैसे हम ऑर्थो मोड को ऑन करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ऑब्जेक्ट क्या है, परफेक्टली इस वर्टिकल लाइन के अबाउट मिरर हो रहा है, ठीक है। क्लिक करेंगे और ये क्या पूछ रहा है हमसे, इरेज सोर्स ऑब्जेक्ट। अगर येस करोगे तो पुराना ऑब्जेक्ट क्या होगा, वो इरेज हो जाएगा, अदरवाइज नो सेलेक्ट करोगे क्योंकि हमें ऑब्जेक्ट को पुराना रखना भी है, क्योंकि मिरर में हमें दोनों ऑब्जेक्ट को ही देख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, नो सेलेक्ट कर देता हूँ। तो देख सकते हैं कि इस तरीके से हम क्या करेंगे, मिरर का इस्तेमाल कर लेंगे।